हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल INVESTMENT ka bazar और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं पीएनबी के स्टॉक के ऊपर। दोस्तों पीएनबी के स्टॉक ने फ्राइडे के सेशन में एक भारी गिरावट करके दिखाई। लगभग साढ़े तीन प्रतिशत की गिरावट पीएनबी के स्टॉक में हो गई है दोस्तों। दोस्तों पीएनबी का स्टॉक अब ओवरसोल्ड जोन में आ गया है, क्योंकि दोस्तों टेक्निकली आरएसआई इंडेक्स शो कर रहा है कि PNB is an oversold zone. PNB का आप आरएसआई मार्क देखेंगे तो लगभग 30 से 40 की रेंज में कामकाज कर रहा है। आज पीएनबी ने दोस्तों बहुत तगड़े लोज बनाए, बहुत तगड़ा ब्रेकडाउन देखने को मिला दोस्तों। लेकिन दोस्तों ये एक बाइंग अपॉर्चुनिटी होगी इन्वेस्टर्स के लिए, क्योंकि स्टॉक अपने बहुत बड़े सपोर्ट पे आ रहा है, क्योंकि छत्तीस रुपए का है। इस सपोर्ट को दोस्तों ये बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट करेगा और फिर ये बाउंस बैक दिखाएगा और फोर्टी फाइव रुपीज़ के टारगेट दोस्तों बहुत ही जल्दी बजट तक आई थिंक आ जाएंगे पीएनबी के स्टॉक में। दोस्तों आप चलते हैं पीएनबी की वॉल्यूम्स पर। तो दोस्तों अपन पीएनबी की वॉल्यूम सेक्शन पर आ गए। आप देख सकते हैं लोगों ने गिरावट का फायदा उठाया है। कल मात्र 40 मिलियन की वॉल्यूम थी और आज सत्तावन मिलियन की वॉल्यूम, यानी कि दोस्तों लोग अपने इसके सपोर्ट लेवल्स पर बाइंग कर रहे हैं। डरने का नहीं है दोस्तों आपको, अगर आपने ऊपर लेवल्स पे भी ले लिया है तो एवरेज करने का सही टाइम है दोस्तों। पीएनबी का स्टॉक का बहुत बड़ा सपोर्ट आता है छत्तीस रुपए का, और दोस्तों ये ओवरसोल्ड जोन में भी कामकाज कर रहा है। अब इसमें स्पाइक्स देखने को मिलेंगे दोस्तों और लगभग फोर्टी फाइव रुपीज़ तक के टारगेट बहुत ही जल्द पीएनबी के स्टॉक में देखने को मिलेंगे। आज मात्र आज कह सकते हैं कि साढ़े तीन परसेंट की गिरावट हुई है स्टॉक में, काफ़ी बड़ी गिरावट हुई है दोस्तों। इस गिरावट का कारण अगर जाने तो दोस्तों गिरावट का कारण कुछ नहीं था, निफ्टी पीएसयू बैंक में गिरावट। आप देख सकते हैं निफ्टी पीएसयू बैंक की अगर मैं बात कर रहा हूं तो निफ्टी पीएसयू बैंक करीबन दो प्रतिशत की गिरावट दिखा दिया है। अब दोस्तों इकतीस सौ रुपए के लेवल से, जी हाँ दोस्तों इकतीस सौ रुपए के लेवल से निफ्टी पीएसयू बैंकिंग इंडेक्स इतना ज़्यादा गिर रहा है दोस्तों, आप सोच नहीं सकते। जो 2496 के लेवल्स पर भी कामकाज कर रहा है निफ्टी पीएसयू इंडेक्स, इकतीस सौ रुपए के लेवल से दोस्तों इसमें करेक्शन आया था जब पीएनबी का स्टॉक अड़तालीस रुपए था। जब से दोस्तों पीएनबी के रिजल्ट्स आए तब से इसमें गिरावट हो रही है। और आप देख सकते हैं बैंक ऑफ बड़ौदा जो कि एक सौ दस रुपए के आसपास कामकाज कर रहा था, वो भी लगभग अब सत्तर पचहत्तर रुपए के लेवल्स पर आ गया है। वो भी दोस्तों ओवरसोल्ड जोन में आ गया है। सब दोस्तों जितने भी पीएसयू स्टॉक्स है सब में आई थिंक करेक्ट बाय होगा, चाहे वो एसबीआई हो जाए, आईडीबीआई बैंक हो, बैंक ऑफ बड़ौदा हो, सब ओवरसोल्ड जोन में है। और अब स्पाइक्स देखने को मिलेंगे दोस्तों निफ्टी पीएसयू इंडेक्स में भी, क्योंकि दोस्तों बजट सेक्ट बजट भी आने वाला है और बजट के दिन ऐसे सारे बैंकिंग स्टॉक्स में सडन स्पाइक्स देखने को मिलते हैं। तो दोस्तों आई थिंक आपको बाय करने चाहिए अभी से, क्योंकि मार्केट अभी करेक्टिंग जोन में है दोस्तों। कभी भी मार्केट में तेजी होगी तो ये सब स्टॉक्स ज़्यादा तेजी से बढ़ेंगे। दोस्तों आप चलते हैं पीएनबी के इंट्राडे चार्ट्स पर। तो दोस्तों अपन पीएनबी के इंट्राडे चार्ट्स पर आ गए। अड़तीस रुपये पर दोस्तों ओपन दिया था स्टॉक ने, अड़तीस रुपये पंद्रह पैसे तक का हाई लगाया, लेकिन फिर दोस्तों मार्केट में करेक्शन आया, जिसके कारण आप देख सकते हैं सबसे ज़्यादा मार पड़ी है बैंकिंग इंडेक्स को, चाहे वो एचडीएफसी बैंक हो, एसबीआई बैंक हो, बैंक ऑफ बड़ौदा हो, पीएनबी हो, सारे बैंकिंग स्टॉक्स में गिरावट आई। लगभग दोस्तों ग्यारह बजे तक तो ये साढ़े ग्यारह बजे तक तो एकदम आप कह सकते हैं ज़्यादा गिरावट में कामकाज नहीं कर रहे थे, लेकिन अचानक से दोस्तों उसके बाद एक आपको कह सकते हैं ब्रेकडाउन मिला। और इस ब्रेकडाउन में दोस्तों सारे इनके सपोर्ट्स और रेजिस्टेंस टूटते गए और लगभग छत्तीस रुपये पच्चीस पैसे का दोस्तों लो लगाया पीएनबी के स्टॉक ने और क्लोजिंग मिली है दोस्तों थर्टी सेवन रुपीज़ के आसपास। काफ़ी अच्छी आप कह सकते हैं कि लो से रिकवरी देखी गई है, बट दोस्तों आप देख सकते हैं इनके पाँच दिनों में लगभग आधे परसेंट की गिरावट, एक महीने में लगभग सात परसेंट की गिरावट और छः महीने में बारह परसेंट की गिरावट। यानी दोस्तों आप देख सकते हैं चारों पैरामीटर्स में स्टॉक ने गिरावट दी है। लगातार दोस्तों अड़तालीस रुपए तक के लेवल्स इस स्टॉक ने दिखाए थे इस समय। उसके बाद से दोस्तों लगातार इस स्टॉक में गिरावट देखने को मिल रही है। I think दोस्तों पीएनबी में बहुत जल्द एक बाउंस बैक देखने को मिलेगा, क्योंकि अगर आप इसके मैक्स चार्ट दिखाऊं मैं आपको तो दोस्तों ऐसा पैटर्न बन रहा है पीएनबी के मैक्स चार्ट पे। पहले ये दोस्तों हाई बनाता है, फिर बॉटम बनाता है, जैसे कि इधर हाई बनाया, फिर बॉटम बनाया, फिर हाई बनाया, फिर बॉटम बनाया, फिर हाई बनाया और फिर बॉटम बनाया। और आप देख सकते हैं अभी का 2020 में तो बिल्कुल एकदम साइडवेज कामकाज कर रहा है दोस्तों। I think दोस्तों ये एक, एक आप कह सकते हैं कि मौका है पीएनबी जैसे स्टॉक को बाय करने का। फाइनेंशियली दोस्तों वेरी अच्छी, बहुत अच्छी कंपनी है और आप पीएनबी तो हर सेक्टर, हर जगह पीएनबी की ब्रांच देखने को मिल जाएगी, चाहे वो छोटा से छोटा गाँव हो जाए, बड़े से बड़ा सिटी हो। पीएनबी बहुत अच्छा बैंक माना जाता है दोस्तों, काफ़ी फास्ट है पीएनबी बैंक भी, सरकारी बैंक है और बहुत इसके अंदर क्या बोलते हैं आपको फ़ायदे होते हुए देखने को मिलेंगे, क्योंकि आने वाले टाइम में बैंकिंग सेक्टर्स में इसे बहुत ज़्यादा आपको अपमूव देखने को मिलेगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा करेक्शन हो गया इसमें। अगर इसके मैंने आपको मैक्स चार्ट फिर दिखाऊं तो लगभग तीन सौ रुपये के लेवल्स पीएनबी का स्टॉक छू चुका है एक ज़माने में, और अभी मात्र तैंतीस, छत्तीस, सत्ताईस, सैंतीस रुपए के लेवल्स पर कामकाज कर रहा है। यानी कि दोस्तों that's is the correct buy. PNB का स्टॉक दोस्तों बहुत अच्छा करके दिखा सकता है आपको आने वाले टाइम में, क्योंकि पीएनबी का स्टॉक ओवरसोल्ड जोन में आ गया है। और आप अगर इसकी फिफ्टी वीक लो की भी बात करें तो लगभग इकतीस रुपये का फिफ्टी टू वीक लो है, यानी फिफ्टी टू वीक लो से लगभग छः या सात रुपये ऊपर ही आपको कामकाज करता हुआ देखने को मिल रहा है। यानी कि दोस्तों पीएनबी में करेक्ट बाय बनता है। आप कह सकते हैं थर्टी वन रुपीज़ का लो के जस्ट तीन चार रुपये ऊपर ही है। ज़्यादा पीएनबी के स्टॉक ने मूवमेंट ही नहीं दिया है। फिफ्टी टू वीक हाई भी अड़तालीस रुपये का, फिफ्टी टू वीक लो भी इकतीस रुपये का। चाहिए आप, आप देखिए तो इसका मतलब है कि पीएनबी के स्टॉक में आपको करंट बाइंग करना है। अब कल के इंट्राडे, मंडे के इंट्राडे की बात करते हैं तो अगर आप सैंतीस रुपये के लेवल्स पर बाइंग करते हैं दोस्तों, I think दोस्तों मंडे के दिन एक पुल बैक जोन होगा और सारे पीएसयू स्टॉक्स में एक तेजी होगी। लगभग दोस्तों मंडे के दिन आपको अड़तीस रुपये के टारगेट्स देखने को मिल सकते हैं, जो कि आज का ओपन था। दोस्तों पीएनबी का स्टॉक आने वाले टाइम में आपको बहुत ज़्यादा रिटर्न देके जाएगा, मैं बोल रहा हूँ। काफ़ी अच्छा स्टॉक है, फाइनेंशियली अच्छी कंपनी है, कंपनी प्रॉफिट दे रही है दोस्तों। आप देख सकते हैं अगर मैं फाइनेंशियल्स पर भी आ गया हूँ तो पाँच परसेंट रेवेन्यू बढ़ रहा है, ninety one percent net income बढ़ी है, ऑपरेटिंग इनकम में मार खा रहा है। अगर ऑपरेटिंग इनकम भी अच्छी आएगी तो पीएनबी का स्टॉक काफ़ी अच्छा करके दिखाएगा और काफ़ी अच्छा टर्न अराउंड हो सकता है पीएनबी के स्टॉक में दोस्तों। अब दोस्तों कल के आपको मंडे के दिन फाइनल स्टॉप लॉस रखना है, जो कि छत्तीस रुपये का, छत्तीस रुपये का एक फाइनल स्टॉप लॉस लेकर चलना है। छत्तीस रुपये के नीचे अगर स्टॉक आएगा तो आई थिंक थोड़ी गिरावट बढ़ सकती है, क्योंकि वो टेक्निकल या इसका एक सपोर्ट है अगर वो सपोर्ट टूटता है तो गिरावट बढ़ सकती है। बट दोस्तों on positive side thirty seven rupees टूटेगा और थर्टी एट रुपीज़ तक के भी लेवल आपको मंडे के दिन देखने को मिलेंगे। और long term में दोस्तों आप दो से तीन महीना अगर long term की बात करें तो अगर साल भर में फिफ्टी रुपीज़ के टारगेट्स आपको पीएनबी के स्टॉक में आसानी से देखने को मिल जाएंगे। और दोस्तों फरवरी मंथ में I think forty five rupees तक के भी टारगेट आपको पीएनबी में देख सकते हैं, क्योंकि बजट आने वाला है तो I think budget में सारे पीएसयू स्टॉक्स में एक अच्छी तेजी देखने को मिल सकती है दोस्तों। तो दोस्तों that's it for video. अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना, सब्सक्राइब करना दोस्तों।